नहीं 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 उसके गैप में छुपा हुआ साला गैप में छुपा हुआ है।
और यहाँ पे पता चलने वाला है किस पे ज्यादा दिमाग है। ये एक छोटू कीड़ा जो हजार आईक्यू लगा के बैठा है या मेरे पे। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG mobile game play में। और इस मैच में कुछ ज्यादा ही हजार आईक्यू गेम प्ले होने वाले हैं। हाँ लगेगा कि भैया तुमसे ना हो पाएगा, लेकिन वहीं पे गलत सीन हो जाते हैं। खैर जो भी हो, फिलहाल के लिए यही फैक्ट्री पे उतरे हैं। फैक्ट्री इसको कहते क्या है मेरे को नहीं पता, कोई महंगा सा अंग्रेजी का शब्द होगा, मैं फैक्ट्री बोलने लगता हूँ। खैर जो भी हो, यहाँ पे उतर के मैं बंदूक उठाता हूँ और आगे चल देता हूँ शॉटगन लेके।
है यहाँ पे पीसी है यहाँ पे यूजी है।
आके चल ले भाई। दूसरा भी एक और।
जल्दी जल्दी।
टच कर।
और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ शॉटगन चला के मेरे हाथ तो लगती है अंदर शॉटगन। मैंने बोला यार अब यहाँ पे कौन लूटने बैठेगा, चलो शॉटगन लेके जोश में फुल जाता हूँ मैं। हाँ यहाँ पे आधे रास्ते पे जोश ठंडा हो गया था, डैमेज जो पड़ गया था बहुत, लेकिन उसके बाद रिलोड करता हूँ धैड़ शॉटगन, वो खचाखच करता है धैड़ शॉटगन, और करते करते पांच की पांच की मिल गई। खैर इसी के साथ जाते अब हम छोटे होते हैं, और देखो छोटे वो जो कीड़े बने होते हैं उनको पेलने में बहुत परेशानी होती है, बहुत ज़्यादा परेशानी। कहीं पे भी घुस जाएंगे, कहीं पे भी उड़ जाएंगे, उसके बाद गोली लगती नहीं। अरे भैया इंसान चींटी को मारने में गन से वो भी बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, लेकिन हाँ आगे करेंगे वहीं पे जाके हजार आईक्यू गेम प्ले देखने को मिलेगा अगर काम कर गई वो ट्रिक। खैर जो भी हो, यहाँ पे अब देखो वहां पे जहाँ से हम उतरे थे वहां से हम पहुंचते सीधा पोचंकी वाले में। यहाँ पे पंगे भिड़ चुके थे तो एक बाइक उठा के हम चल देते हैं बाकी बंदे पकड़ने पोचंकी की ओर, क्योंकि उस उस फैक्ट्री पे कद्दू भी कोई ना बचाए। क्या पता यहाँ पे बैठे हूँ, यहाँ पे कैंप लगा पड़ा हो, किसको क्या पता। तो हाँ बाइक लाता हूँ मैं, सीधा अंदर डालता हूँ, कोई तो है इधर पे।
देखना तो लगा लैब ही में फाइट हो रही है। देख। बहुत फायर कहाँ से शॉटगन से बहुत फायर तीन से भाग रहा है। एक और है का बंदा। तो जा रहा
और ऐसी चीजें होती है जब आप किल के बहुत ज्यादा लालची हो। मेरी बंदूक देखो, एक बंदूक ये एम सोलह ए चार पड़ी है और दूसरी बंदूक ये ये टॉमी गन, टॉमी गन से काम चला रहा हूँ मैं। लगभग आधा मैच होने वाला है और बंदूकें कौन सी पड़ी है, ये सस्ती बंदूकें, लेकिन हाँ इनसे भी काम चला के दो बंदूक की पिटाई कर दी। और यहाँ पे मैं सोच रहा था बहुत फायर देंगे, लेकिन भाई पे शॉटगन पड़ी होती है, कद्दू का बहुत फायर। खैर देखो यहाँ पे हम लड़ रहे थे, उतने में ही यहाँ की भी गोली चलती है। तो करना क्या था यार, ये बाइक वगैरह लेके मैं पहुंच जाता हूँ। हाँ कार भी नहीं मिली अपने को, लेकिन हाँ चलो अब कम से कम बंदूक तो ढंग की मिल गई। एक एम प्लस एम फोर लगी हाथ
हूँ। वॉल पे वॉल पे। सामने ठीक। दो बंदे कूद के आ रहा है।
और बंदा बच गया। मेरे को सफर करना था, उसके बाहर ओपन में निकलने का सफर करना चाहिए था, लेकिन नहीं, मेरे तो खुजली थी। गोली चलाई, अब वो पत्थर के पीछे उन्होंने डाल दिया कैंप। और यहाँ पे मैं पाउडर पेल रहा होता हूँ बैठ के। गर्मी बहुत पड़ गई है आजकल।
कुछ आया। वो स्मोक बन चुके हैं यहाँ पे।
और जिस हिसाब से नेट पहुंचे हैं, कोई ना कोई आगे भी बैठा होता है। एक बंदा पत्थर पे उनने स्मोक डाल दिए, न जाने क्या सीन चल रहे वहां, और कोई ना कोई आसपास भी होगा। और देखो यहाँ पे इन दो बंदों से लड़ने की जगह मैं पता है किससे लड़ रहा हूँ, गर्मी से, गर्मी से जूझ रहा हूँ मैं। पाउडर डालो, उसके बाद पंखा तेज करो, फिर लाइट चल देगी, फिर दोबारा आएगी लाइट। अरे बहुत बहुत परेशानी होती है, लेकिन आप क्या ही कर सकते हैं, एक बहाना मिल गया कि भैया गर्मी थी इसलिए ना हुआ, बढ़िया बहाना ये।
हाँ वो रहा देख मारा। और है।
अब यहाँ पे मैं जलती बोतल में आग का हमला करने वाला था, लेकिन उतने वो बंदा भग के पीछे भग लिया, घर के पीछे। तो इसका पीछा करते हुए यहाँ तक मैं पहुंचता हूँ, राइट पे तो नहीं है ये।
वो लेफ्ट में।
और देखो न जाने क्यों इसका बस मेरे को एक ही फुट स्टेप आया। अब यहाँ पे ये गर्मी से हेडफोन भी काम करना बंद कर दिए, क्या सीन चल रहा है समझ नहीं पा रहा मैं। एक फुट स्टेप आता है, अच्छा वो मैं राइट को चल दिया, नहीं तो उसने वहीं पकड़ के पेटी डाल देनी थी। खैर जो भी हो, यहाँ पे ये दो तीन बंदे और पकड़े गए और पोचंकी भी खाली। पोचंकी से अब निकलते ये तीन मंजिला गाड़ी लेके। अरे भैया इस गाड़ी से ज्यादा भरोसा ना मैं सामने वाले बंदे पे कर दूंगा कि हाँ ये मेरे को नहीं मारेगा। इस गाड़ी से ज्यादा भरोसा मैं एक सांप का कर दूंगा जो लेटा हुआ है, इस गाड़ी का भरोसा नहीं है। लेकिन खैर यही गाड़ी लेके जा रहा होता हूँ, अब इसी से जुगाड़ भिड़ाएंगे।
ये सामने तो है पेड़ में क्या बंदा है? बंदा है पेड़ में भैया।
छत में छत में फ्लेयर है। कान 98 दूँ? इधर जा।
अब यहाँ पे मैं बिल्कुल आराम से खेलने वाला था। कार 98 है, कार 98 लेंगे, फिर 8x लगाएंगे, उसके बाद आराम से आराम से स्नाइपिंग करेंगे। लेकिन क्या इतनी आराम से चीजें होंगी जिंदगी में? मेरे को तो नहीं लगता।
पास लेफ्ट में बंदा। पड़ी तुझे क्या?
और यहाँ पे जितने भी आराम से करने के सपने देखे थे, चूर, बगल में कोई सांप बना पड़ा है। अब मेरे ख्याल से पेड़ के पीछे होगा वो। कर दो भी यहाँ पे मैं डेड पेड़ हील पेलता हूँ, आगे समोक पेलते हैं और फटाक से पकड़ना पड़ेगा इसको, क्योंकि देखो इसको ना पकड़ा तो यहाँ से ये गोली पेलेगा और वहां पीछे से वो ड्रॉप वाले बंदे गोली पेलेंगे।
तेरा लेटा हुआ।
स्मोक फेंक दे।
एक स्मोक डाल।
आह, आराम से आराम से समोक डालूंगा, फिर से कार 98 उठाऊंगा आराम से। आगे पे स्नाइप, अरे कोई दिक्कत नहीं है। क्या पीछे से कोई और सांप आएगा? कोई नहीं आएगा, आराम से करेंगे बिल्कुल। अरे डर की कोई बात नहीं है। तो हाँ यहाँ पे मैं पहले बैठ जाता हूँ, देखता हूँ क्या क्या लूट पड़ी है बैग में, आराम से, बिल्कुल आराम से, कोई जल्दी नहीं है। पीछे सेफ होना चाहिए अभी तक। क्या सही में सेफ होगा पीछे?
चल।
मार रहा है।
बाई आ गया।
पीछे है।
पेड़ पे। पेड़ पे।
Watch out!
उसको जा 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 जा, जा।
और मेरे ख्याल से जिस गन से मेरे को सबसे ज्यादा नफरत है वो बाइसियोन ही होगी मेरे ख्याल से। अरे भैया बाइसियोन वाले बंदे हर कोई छुप के दूर से सांप बन के चलाते हैं गन, खतरनाक ही होते हैं ये लोग बिल्कुल।
कीड़ा।
और ये वो बंदा था जिसने मेरे को समोक में नॉक कर दिया लगभग। मैं समोक से भग रहा हूं तो मेरे को लगा अरे बाइसियोन वाला है, अभी पकड़ता हूं जाके। मेरे को लगा मैं समोक के कवर पे सेफ हूं, अरे मेरे कद्दू का सेफ, पीछे से गोली पड़ती है बाइसियोन की, आगे से। खैर अब यहाँ पे मैं बोलता हूँ आराम गया कद्दू लेने, गाड़ी लो और घुस जाओ अंदर और तैयार हो जाओ यहाँ पे हजार आईक्यू गेम प्ले के लिए। अंदर मैं जाता हूँ और अंदर भीड़ होनी तो चाहिए।
पूरी टीम कीटे बनी है, गाड़ी आ गई।
गाड़ी आ गई, गाड़ी आ गई,
पायल मरी, पायल को मार दिया। ये रहा एक, एक रहा।
आ गया। आ रही है। नेड है।
आती ऊपर चल, ऊपर चल, ऊपर चल।
आ गए वो, आ गए, आ गए, आ गए।
ऊपर रहा बेचारा। वहां से पड़ेगी यार। वहां से।
और यहाँ पे मैंने इनके एक लड़की टीममेट की पेटी बना दी, तो ये लोग फुल जोश में गुस्से के साथ रस कर देते हैं हम पे।
दो आए थे गाड़ी में। एक कीड़ा मार दिया तूने?
रुक जा रुक जा। एक कीड़ा बना है। अरे एक कीड़ा बना हुआ है। यही तो है नीचे अपने। ये देख इसे। नहीं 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 उसके गैप में छुपा हुआ साला गैप में छुपा हुआ है
और यहाँ पे पता चलने वाला है किस पे ज़्यादा दिमाग है। ये एक छोटू कीड़ा जो हज़ार आईक्यू लगा के बैठा है या मेरे पे।
नहीं यार ने, नेट से नहीं मरते यार।
नीचे नहीं मरते शायद। लेफ़्ट ओ भाई।
ओ भाई साहब। <laughs> उससे तो मार नहीं पाया। <laughs> लीड यहाँ पर कहाँ मारे साले क्या
भाई।
और यहाँ पे तुम्हारे भाई की नेटबाजी पे शक किया जा रहा था कि यार नेट से नहीं मरते, ये वो कद्दू लसन। अरे मैंने बोला शांति शांति से बैठ जाओ तुम दोनों। ये देखो भाई का नेट। और इसके बाद से मेरा नाम नेट गॉड रख दिया गया। मैंने ही रखा अपना खुद का नाम। खैर वो सब हटाओ। यहाँ पे अब देखो ये कीड़ा बहुत ज़्यादा चालाक था। ये छोटू बन के उसके पीछे कोने में घुस जाता है। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि भैया ये सब भी हो सकता है। हाँ दिमाग उसने भी बहुत लगाया, लेकिन उसके बाद तुम्हारा भाई ये हज़ार आईक्यू नेट कर देता है। इस हज़ार आईक्यू नेट के लिए एक लाइक ठोकना मत भूलना। कहाँ पीछे फेंक दिया टेबल के नेट।
तो कीड़ा आ गया। कुछ बोल रहा हूँ कीड़ा है। अभी अभी आए हैं वो अभी आए हैं। उन्होंने मैप हाँ देख मैप मैप में देख मैप में आया मैप में आया
ये उतरा है ये उतरा।
और यहाँ पे एक और कीड़ा आ गया। लगता है यार कीड़ों को पिटाई खाने का मन है। दो की पिटाई कर चुका हूँ, एक और पहुँच गया।
कीड़ा। यहीं पे है कोने में।
ये ये। अबे यार। वो बन गया।
आ गया बंदा वो। अटक रहा है अटक रहा इजी कर इजी कर। अटका हुआ है अटका हुआ है।
मैं चढ़ भी तो नहीं सकता था।
अब पहले तो था ये एक छोटू कीड़ा, मैंने बोला अभी मसलता हूँ, लेकिन उसके बाद ये बड़ा बन गया और इतनी खतरनाक जगह पे बड़ा बना है, क्या ही बताऊँ। यार ये कीड़े लोग कुछ ज़्यादा ही दिमाग लगा रहे हैं, कोई टेबल के पीछे छुप रहा है और कोई ऐसे कोने में छुप गया है यहाँ पे।
नीचे गिर गया।
नीचे गिर गया।
भाई कहाँ कूद? मैं तो कूद ये तो कूद भी नहीं रहा है।
भाई ये कूद ही नहीं अब कूदा।
अबे ये जंप एंड क्लाइंब है ना जंप एंड क्लाइंब से दिक्कत रहती है।
हाँ।
समझ रहा है?
और यहाँ पे अपने टीममेट लोग के न जाने अपने खुद के नशे चल रहे हैं, इनको बार बार जायरो ऑफ करना पड़ता है कीड़ा बनने के लिए। उसके बाद इनने जंप और क्लाइंब अलग कर रखा है, वैसे मैंने भी अलग कर दिया, काफ़ी फ़ायदा होता है। पहले मैं जंप शॉट वगैरह बिल्कुल ना पेलता था, लेकिन यार जंप शॉट से मज़ा अलग आ जाता है। कर दो भी हो, एक और कीड़े की जो इंसान बन गया उसकी हम पिटाई लगाते हैं और चल देते हैं। अब देखो कीड़े बहुत पेल दिए, इतनी ज़्यादा कीड़ों की पिटाई करी कि भैया मेरे घर पे जो कीड़े होंगे वो पक्के होंगे कि साला ये तो पिटाई करता है, भागो इसके घर से। खैर अब देखो यहाँ से मैं जा रहा होता हूँ, ये स्क्वाड हाउस पे एक आध बंदे बैठे पड़े हैं, एक बंदा बाहर ओपन में भग रहा था, मैंने सोचा रोक के पेलता हूँ, अभी अभी पेटी डलेगी, लेकिन उसके बाद पता चलता है स्क्वाड हाउस पे भी कोई है। और यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ बैठ के, पाउडर पाउडर पेलना, बहुत बहुत पेलना पड़ता है आजकल पाउडर, गर्मी बहुत बढ़ गई है। खैर यहाँ पे अब देखो एक और नेट गॉड का कमाल।
फक
भाई।
हो गया है कूदना। मौली फेंक दे पैनिक रूम फेंक एक।
और देखो आजकल नेट फट रहे हैं, लेकिन मैं तारीफ नहीं करने वाला अपनी। हाँ बहुत तगड़ा नेट था, बिल्कुल खतरनाक, लाखों में एक नेट था, लेकिन मैं नहीं बोलूंगा ये सब क्योंकि नजर लग जाएगी, अच्छा थोड़ा लगेगा फिर यार, कल से फिर वही नेट ना फटेंगे, अच्छा किसको लगेगा, तो तारीफ नहीं करेंगे। वैसे नेट बहुत तगड़ा था यार, बिल्कुल कैलकुलेट करके गिना, दिमाग में सेकंड गिना, हवा कितनी तेजी से चल रही थी, ऐसे मैंने थूक लगाया हाथ में, हवा देखा मैंने, उसके बाद नेट किया। लेकिन मैं तारीफ नहीं करूंगा यार अपनी, चलता है। यहाँ पे एक और नेट करता हूँ जरा, इस बार नजर न लग जाए बस।
हाँ।
नीचे से आ गया कोई। मार दे यार काफ़ी टाइम
वही था पहले इसको नॉक किया था।
नीचे।
हाँ। किसी को तो नॉक दिया था तूने पहले?
बोलते रहा हूँ कूद गया तो।
और यहाँ पे दो बंदे ऊपर बैठे थे, उसने देखा भैया नेट गॉड आ गए, नेट गॉड आ गए, वो नीचे कूद जाता है और मेरे नेट से बच गया। अब वो नीचे ना कूदता तो वहीं पे दोनों का मामला खत्म होता, लेकिन अब एक कूद गया, क्या ही किया जा सकता है। खैर यहाँ पे ग्रोजा थी अपने पे, ग्रोजा बिल्कुल दबा के चिपकाता हूँ और दोनों की पेटी डल गई। मेरे को लगा था यार नीचे से कोई तीसरा बंदा आया है, लेकिन असल में वही ऊपर वाला बंदा कूद गया था। मेरे को ये बात पता होनी चाहिए थी यार, नेट कर रहा हूँ, भगेंगे ही बंदे डर के। कहाँ पर होगा बेचारा, अभी नहाने गया होगा, नहाने से पता नहीं बॉडी रिलैक्स होती है कहते कुछ लोग। खैर वो सब हटाओ, यहाँ पे मैं गाड़ी घुमा रहा होता हूँ, एक सांप दिख चुका है मुझे, या कपड़ा दिखा है सांप का।
ये वाली ना।
हाँ देख लिया उठ तो गया।
अब इस सांप को मैं बिल्कुल हल्के में हलवे में लेता हूँ, बिल्कुल मजाक की तरह। मैंने बोला क्या ये सांप, और गलती होती है बहुत बड़ी।
तो कुछ नहीं कह सकते क्या है।
ये
लेके जा रहा है।
ये नहीं है ये नहीं है।
बहुत चला करता है। अबे माँ की
अबे दो थे।
बहुत ही खराब है भाई यार। नेट में नेट फेंक रहा है।
और देखो झूठ नहीं बोलूंगा, आधे सेकंड के लिए भी झूठ नहीं बोलूंगा, हमारी फट गई, मजाक से हटकर फट गई, मेरा खत्म है। मैंने बोला जैसे रिवाइव होंगे हम भैया गायब हूं मैं यहाँ से। अब गायब होके भागूंगा नहीं, पीछे से हमला करूंगा, क्योंकि यार सांप, ये सांप अपने टीममेट को नेड़बाजी करके नेड़ गॉड के सामने, ये बोलना बंद करना पड़ेगा, कुछ ज्यादा ही हो रहा है ये। लेकिन ना मेरे सामने अपने टीममेट को नॉक कैसे कर सकता है। मैं दोबारा गाड़ी घुमाता हूं और इस बार पकड़ के सीधा पेटी डलेगी, बुरी तरह से, वो भी बुरी तरह से।
भड़वा ये रहा ये रहा पेड़ के पास है। हाँ। वहाँ का कोई गिर के नॉक हुआ है पता नहीं कहाँ गिर रहे हैं बंदे यार गिर कहाँ रहे हैं ये?
और ये सांप मेरे को लगा था आगे घिसड़ के अपना घिसाड़ के अपना कैरेक्टर घिसाड़ के रस करेगा हम पे, लेकिन ये तो पीछे की ओर रस करा है। भैया सांप भाई उल्टा कहाँ, सांप उल्टे भी चलने लगे हाथ से। खैर देखो यहाँ पे बगल पे गोली चल रही थी तो देखने के लिए मैं पहुंचता हूँ, एम टू फोर उठाई, अरे चला लें कम से कम एक गोली तो लगा दूं मैं। तो हाँ यहाँ से मैं ऐसी गाड़ी घुमा रहा हूँ तो एंगल एंगल ढूंढ रहे होते हैं बढ़िया सब, और यहाँ मिलता है
वो देख सांप बने दो दो सांप बने वहाँ पेड़ पे दिख रहा है तुझे?
नाम पड़ा आपने उसका काला कोबरा। देख रहे हो सांप बने पड़े हैं और नाम भी काला कोबरा है। अच्छा हुआ भैया मैं दूर से पंगे ले रहा हूँ, डस के बिल्कुल खत्म ही कर देता हूँ मेरे को। यहाँ पे भी मैं आगे नहीं जाऊंगा, अरे काला कोबरा है वो, पेटी डालेगा। आप ये नेट देखो बस।
हट कैसे नहीं रहे? गायब हो गया है दोनों गए दोनों गए।
आज, आज अगर इन नेडों के लिए लाइक नहीं ठुकते हैं तो भैया कब कब ठोकोगे, क्योंकि मेरे को लगता है इससे बढ़िया नेड होने वाले मेरी जिंदगी में। ठोक दो, पेल दो लाइक का बटन। यहाँ पे हमारे भाई बोलते हैं यार कैसे नहीं फट रहे, लेकिन प्लान था सब कुछ। मैंने बोला पेलेंगे तो एक नेट से दोनों को, नहीं तो ना पेलेंगे। ठीक है बकवास कर रहा हूँ, आखिरी नेड था, चार नेड बर्बाद कर दिए थे, आखिरी में फट गया, बहुत गनीमत है इस बात की। खैर तो भी अब हम यहाँ पे आ जाते हैं। देखो यहाँ प्लेन था पीछे अपने, प्लेन वगैरह हमने देख लिया, कहीं प्लेन पे कहीं पैसेंजर सीट पे मस्त बैठा हो कुछ खा के, ऐसा हमें लग रहा था, लेकिन कोई भी नहीं था वहां पे। तो यहाँ पे मैं इंतजार कर रहा होता हूँ, शायरी हुई नहीं है लेकिन करेंगे, शायरी करेंगे आखिर में बिल्कुल, अरे शायरी बिल्कुल आखिर के रखेंगे।
और मैं सोच रहा हूँ अभी क्या शायरी करनी है। खैर यहाँ पे हमारे भाई गेट इन करके बैठ जाते हैं बग्गी में, फुल चौड़ में।
को लपेटूँगा एक साथ।
पहाड़ के ऊपर से लेते हुए चलिए। ले।
ठीक है भाई ले लपेट दिया।
माँ की चूत ले। और बहुत और तू ही बैठा। पीछे मार दी।
भाई ब्लीड दे रहा भाई ये कर दे।
और मेरे को लगा था ये भी सांप बना होगा, ये भी काला कोबरा बना होगा, लेकिन नहीं, ये ये कार 98 से हमला करता है और आगे फुल पावर रसबाजी कर रहा है हम पे।
फोन के अंदर है। सांप बना होगा भाई वो। पेटी डाल। पीछे दे रहा है भाई।
<clears throat> मैं हूँ नेट गॉड और ये है मेरा भरम। मैं हूँ नेट गॉड और ये है मेरा भरम। अरे भैया पेटी तो ना डालो, थोड़ी सी कर लो शर्म। बगल में खड़ा हूँ, बगल में क्या पीछे खड़ा हूँ, उसके बिल्कुल पीछे पकड़ के खड़ा हूँ, बंदूक बंदूक पकड़ के खड़ा हूँ, लेकिन नहीं, उसने बोला भैया इसको नॉक किया है, इसकी पेटी डलेगी। मैं सोच रहा था जरा एम टू फोर बाजी हो जाए, एम टू फोर चिपका देता हूँ इसके। अरे मेरे कद्दू का एम टू फोर वो पेटी चिपकाने पे पड़ा है। मैंने बोला एम टू फोर गई कद्दू लेने, इसको पेलो, ग्रोजा चिपकाओ। आधा सेकंड, आधा भी क्या, आधे का आधा और पौना कहते क्या उसे, पौना कितना होता है भूल गया मैं। यार वो सब हटाओ, थोड़ा भी और मैं लेट करता, अरे पेटी डलती सीधा। ये समझ गया था कि दोनों को तो ये क्लच करना पाएगा, कम से कम एक की पेटी डाल दे। अच्छा हुआ मैंने ग्रोजा बदल ली, नहीं तो गलत सीन हो जाते। खैर इसी के साथ ये थी मेरी सस्ती शायरी और अपना चिकन चुकन हो जाता है। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो इतनी, बहुत अच्छा वीडियो देखने के लिए। जाते जाते इस गलत सीन वाले गेम प्ले के लिए एक लाइक ठोकना मत भूलना, और वो हजार आई क्यों नहीं डरे, पेल दो पेल दो लाइक का बटन। और यहाँ पे नए हो तो करो सब्सक्राइब, और वैसे गलत सीन वाले गेम प्ले, सस्ती कमेंट्री और, और भी गलत सीन के लिए तो कल मिलते हैं यार। बहुत अच्छा वीडियो देखने के लिए, बाय बाय।
पेटी डाल।